चुटकी? अन्य बाया? कैसी हो चुटकी? क्या कहा? चुटकी? क्यो दिदी? बड़ी मा के बेटे ने इसकी शादी हो जाए, इसके बच्चे हो जाए, फिर भी मेरे लिए छोटी बेंच चुटकी रहेगी ना तो अब समझा मैं कि तुम काउन हो? गुडिया कहा है? स्कूल जाने की तैयारी हो रही, अंदर चलिए, आईए ना ज़र सुनो तो तुम्हारी सेहत बहुत ज़्यादा गिर गई है, थोड़ा पॉश्टी कहा, खाया करो है? अब अब लगता है, बहुत दिनों के बाद अपनी बहन को देख रहे हूँ, आपके शादी हो गई क्या? पहली वाली चल बसी, दूसरी करनी है करनी है, इसी मैं उलजा वा हूँ अरे बेचारा, लगता है बाब में रिक्षा आ गया मेरी गुडिया इतनी बड़ी हो गई है, मेरी गुडिया, तुम्हारा नाम क्या है बेटा, दुर्गा, जिल्मत वाली, ठैंक यू, रिक्षा आ गई, चलो चलो चलो, सुनो, सुनो, शाम को आटमत लाना, इसके पापा ले आएंगे, ठीक है बेहन जी, है सुन, इतरा, जी गलती कर दे उसने, गलती ना करने के लिए था, गलती करने के बाद मारने से क्या फाइदा, ये पार्टी मेरे काम के लायक ही है, क्या बोला तु, भाईया, चली आपको एक स्ट्रॉंग चाय पिला था, अनिल चाय ने पिता, मलाई वाला दूद पिता है, रम मिला कर, और अधिया, यहां क्यों रुके? मेरी बेठी यहां पढ़ दिये, आज उसके स्कूल का बार्शी कुछ सब है, प्रोग्राम है, इसलिए उसे लेने आया हो गया थाइंक यू, थाइंक यू इस संगीत की प्रोग्राम में पहला स्थान जी से मिला है, उसका नाम है, दुर्गा, जिसने सब का मन मोह लिया आज प्राइस रिस्ट्रिब्यूशन के लिए, हमारे आज के माननी आती थी, आदर्नीय तामिलनाडू के ची सेकेट्री महेंद्र वर्मा जी की धरम पत्नी, श्रीमती विद्यालक्ष्मी जी, क्रिप्या स्टेज पर आईएं थैंक यू, कुंग्राचुलेशन्स, थैंक यू, मैम, वेरी गू, बहुत सुरीबी, तुम्हें ये गाना किसने सिखाएं, पापा ने, वो यहीं पर हैं, कहाँ पर पर आईएं अब ही तो यहीं पर थे, ओ, कोई बात नहीं, आई, अच्छ, बाइ, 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 च्रीलता, पापा, ये, देखो, ये मुझे मिलना है, लोड खाली करो, मौसे जी, ये बाहर कितना कुड़ा और खच्रा बिखरा बड़ा, इन्हें साफ करवा देती, तरिफ खाना पका कर देना ही काफी नहीं होता, आस पास के एरिया में साफ सफाई होगी, तो लोगों को अच्छा लगेगा, समझ गई? हाँ, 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 इतनी बाहर का है कि यहाँ पोस्टर वगेरे मत लगवाँ पर कोई मानता ही नहीं है, वो केदार कहाँ चलागी, लगता है कहीं बाहर गया है, मम्मी, ये दोनों मुझे मिले, ओ मेरा बेटटा, बेरी गोड, जरा मेरे टावल दे देना, मैं आने जा रहे ह है, अनेल भाईया, किस लिए है, पता नहीं, कह रहे थे, जीजा जी ने बुलाया है, जीजू ने, कौन जीजू, मुझे तो उसकी सूरत देखते ही चड़ा आती है, कोई पुलिस केस हुआ होगा, या फिर पैसों की जरुवत होगी, देखना, दुरका बहुत ही नाराज है, क्यों, उसने आपको स्टेज से देखा और आप स्टेज पे गए नहीं, मैं आचानक स्टेज पर कैसे चला जाता, लोगों को बुरा लग सकता था, तुम हमेशा अपने आपको इतना छोटा क्यों समझते हो शेखर, इतना कॉम्प्लेक्स अच वो क्या है कि बच्ची को प्राइस देने के लिए आती थी बनकर जो वी आई पी आई थी, वो हमारे गाओं की विद्या लक्षमी थी, मेरे माता पिता के देहांत के बाद मैं उन्हीं के घर पर पला बढ़ा, हम दोनों एक ही क्लास में पढ़ते थे, हम दोनों सगे भाई ब जहन की तरह थे, एक पाक रिष्टा था हमारे बीच, मगर गाओं वालों ने इस रिष्टे को बदनाम किया, तोहमत लगाई हम पर, और घर वालों ने विद्या पर पाबंदिया लगई, स्कूल जाना बंद करवाए, फिर हमें लगए यहां रहना ठीक नहीं, हम कहीं और च सबका खाना तेयार हो गया है, नजर मत चुराइए, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, हर काम के लिए एक वक्त होता है, समझे, यह यह पराठा और चिकर, लेजा, यह लेजा, चे पराठा और एक चिकर, ओके, स्टॉप स्टॉप यही रोक दो, राइशाब मेरे पैसे, क्या वुटाई, कितना हुआ, सो रूपए, कितार, मेरे पास्टों का नोठ है, चार सो रूपए वापस दे, हम एक, दो तीन चार, ठीक है, जा, अरे भाईशाब भाळा, क्या, आठो का भाळा, तेरे आठो का भा भाड़ा हुआ सो रूपिया उसने पांच सो रूपिय दिये चार सो रूपिय मैंने वापस दिये बिल्कुल सही है यार बेकार में दिमाग खरब कर रहा है यह लिए अर्य मालिक केदार कहां गया था तू वो क्या है कि भाई साब को घुमाने किया था तल से काम पर आने की जरूवत नहीं तुम ठीक ठाक बात कर लेते हो इसलिए तुम्हें रखा हुआ लेकिन जरूवत की वक्त मौजूद नहीं रोगे तो तुम्हारे होने का प्रोटेक्शन मालिक ठीक से पढ़ी है प्यारे साले साहब आपका जीजा यह चेठी मैंने नहीं लिगी और यह मेरे हैंड़ाइटिंग नहीं है क्योंकि मैं तुम्हारी तरह किसी से लड़ाई जगड़े नहीं करता अब आगे है तो कुछ दिन रहने दीजे मालिक नाक प अब प्रोटेक्शन अपने प्रोटेक्शन के लिए प्रोटेक्शन तब रहत के परिवार में बहुत मजबूत गुंडा है सब अपनी परिवार म defending से लिए तो बाहर सब हैर करने की क्या जरूरत थी। किसी लिए चिप्ठी लिए मारिया गमत माफ कर दीजे मुझे दुख है कि अब कुछ दिनों के लिए जेव खर्च की चिंता नहीं वह कैसे सोच रहा था कि जीजा जी से काम के पैसे कैसे अब कोई चिंता नहीं पैसे तो तू देगा ना मैं दो मसाला डोसा बनाओ जीजा जी मैं यहां कुछ दिन और रहूंगा हमें इस धाबे को और अच्छा बनाना है लेकिन ऐसे बुड़ियों को यहां से निकालना होगा चल चुट कौन है यहां बुड़ी तू कौन सा जबाने बढ़ाया आप पर चली आज कल के मर्दों से ज जीजु उससे डर कर अंदर छुप गया राधा अपने भाई से को अपना मूँ बंद रखे परना अपना असली रूप दिखाऊंगा बेकार में बगबग कर रहा है अरे रुकी क्या है आपका असली रूप हां आज तक आपने किसी को एक थपड भी नहीं मारा है और अनिल भाईया को अपना असली रूप दिखाने की बात कर रही है मासी आप सो जाईए ठीक है गुडिया सो गई क्या सो गई बदमाश कहीं कि पापा कहा है पापा को होटल बन करना है स्वामी को श्लोक सुमा कर सुला दिया और आज का हिसा पुरा करके टेबल पर रख दिया है अब मैं जाओ क्या रात को रहर्सल है मालिक तुबह जल्दी आना देर मत करना जी खाने में क्या है अरे साब मोटल तो बंद हो चुका है बाहर डी एस पी साब बैठे है ना मत बोल चपाथी और चिकन करी बना कर दे सकता हूं लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा हाँ चलेगा ज्यादा लेट मत करना राधा दो सोड़ा ले रहा हूं जी राधा जी ज़र आटा लेकर आना अहां सर खाना तयार है काम वाले सब चले गए आप हैं इसलिए मैंने मैंने तुम्हें कहीं देखा है यह मेरी घरवाली ओ अरे जरा रुको तो न हम पहले भी एक दूसरे से मिले हैं तुम कहां की रहने वाली हो चितूर ओ चितूर गाओं की रहने वाली हो अब समझ में आया तुम वो पीपल के पास रहने वाले गंगाधर की बेटी हो न राधा तेरा बाप मर गया क्या तरब बहुत बढ़िया चल रहा होगा तेरा ये बिजनेस कितने साल से यहां सेटल हो? छे साल हो गैसे तेरे भाई अनिल के बारे में कोई ख़बर है क्या तुझे? नहीं तु जानती है भी वो कहाँ पर है? सरजीव, देखिए तेरे सामने से अच्चा वो फाईल मैंने अभी तरह क्लोज नहीं किया तो उससे अगर उसी दिन अच्छी तरह से इंक्वारी कर ली होती तो वो फाईल क्लोज हो जाती इसनो, इसका बाप है न वो गंगाधर अपनी राईडनीती की पहुँच का इस्तेमाल करके केस को दवाने में काम्याब हो गया था सर जी, भगवान के लिए हमें परिशान मत कीजिए क्या तू जानता है, इसका खांदान कितना महान है पता है सर आप इसके भाई को पकड़ने के लिए इसके घरा कर इनको परिशान करते थे तब ही अमारी शादी हुई थी सर आप हमें भी उसी तरह परेशान करेंगे तो उपर तक जाकर आपकी शिकायत करनी पड़ेगी चुप रासकल मुझे डरा रहा है किसकी और काई शिकायत करेगा तू हाथ बंद लगा है तो क्या कर लेगा हाथ लगा है तो काट कर रख दूगा तो मेरा नाम बदल देना उन्हों सवालों से उलशता है छोड़ूगा नहीं अनिल तुम्हें यह सब करने की क्या ज़रूद थ जीजू मैं तुम्हारी जगे होता ना तो ये पुलिस वाला इतनी देर जिन्दा नहीं रहता ए छुटकी तेरा ये पती तो औरतों से भी ज्यादा गया गुज़रा है अपने घर की इज़द भी ने बचा सकता ये तो बाकी सरदर्द हो गया है मानता हूँ अनिल ने हमारी फेवर की लेकिन अफसों से कि वो पुलिस से उल जाए उसके लिए तुम क्यों रो रही है तुम जिन्दगी में हमेशा आसुबाहती आ रही है हमारे परिवार में क्रिमिनल पैदा होगे तो उसमें हमारी क्या यह कलती जो होगा देखा जायेगा परिशानमतो गयो वह टो के शुटमेश ऊत्य स्ररक्व एक बोरी क्यों एक बोरी क्यों मुंगलीगो जिव bubble φalash ago laos फंसके किलो जो नार्या नार्यल कंदरह किलो जोली फंसके 95 गिलो वहा पांच किलो और बोलने या धो ताट अरे गधे ये क्या लिखा तो ने? शेकर, बच्ची कहीं नजर नहीं आ रही? दिखाए नहीं देरी, पारो के साथ कहीं खेल रही होगी वो पारो के साथ नहीं है, मैं देखकर आ रही हो, कहां चली गए वो तो फिर कहां गई होगी, उडिया तम्हाल के उतरना बिटा हम लोग ज़रा घूमने के लिए गया थे जीजू गाड़ी बहुत अच्छी है लेकिन चाबी तो मेरे पास है बेना चाबी के गाड़ी स्टार्ट करने में माहिर हो मैं इसका मतलब तुम गाड़ी उडाने का भी काम करते हैं तीन साल हो गए उस काम को चोड़े मेरी गुडिया बहुत होश्यार है आप चुप क्यों हो जीजू गाली देना है तो देदो अगर मैं पहले वाला आनिल होता तो गाड़ी लेकर कपका भाग गया होता चल गाड़ी में बेट गांचलना जीजू बाजार जाना है आज मैं आपको दिखाऊंगा इस चलाते कैसे हैं यहां बढ़िया माल है सच में कितना बढ़िया माल है ऐसे क्या देख रहे हो अच्छा माल होगा तो अच्छा ही कहेंगे ना अच्छा हालो जल्दी पैक करो भाई सुदाकर यह सामान जल्दी निकालो को लिस्ट देजिए केदर लिस्ट दो जे अनिल भई यह कहा गया हो वो उसके पीछे के आओगा हमारा आदमी है जल्दी देदो जे पिछली बार जो ले गया तो वो खराब था इस बार ऐसा नहीं मालिक बन जाते हैं। देखो ये मुल्क सभी का है, कोई कहीं भी आ जा सकता और कारोबार कर सकता है। ऐसा मालिक? आप बिल्कुल। प्रिज प्रेक्टोर्ड पंप का मैनेजर तुई है ना? जी हां, कहिए। आप काम करने वाली लड़की से हसी मदाख कर लिया तो गुंडों से पिटवाया मुझे हां। मैं समझा नहीं। ये मामला उस समय कहा जब अनिल गाउं से आया था। आप मेरे साले अनिल से पूछे। अब पूछना नहीं है साम। अनिल के साथ जो लफड़ा है अनिल के साथ ही खत्म करना पड़ेगा। कैसे? देरी तॉप सुदागर जरह जल्दी कर दो अच्छा। केतार तुम क्या देख रहे हो? इनने लगी चुड़ाएंगे तो खोन खराब हो सकता है। उनके लफड़े को निपड़ने दो तुम लिस्ट में देखो क्या-क्या है और क्या-क्या नहीं है। जी मिए। दो यूदाएंगखड़ यूदववपपः यूदाव Hey- अरे जीजू आप मुझे यहां अकेले छोड़ कर जा रहे हैं मैंने आपकी विज़े से तो पंगा लिया मैंने किसी को पंगा करने को नहीं का था जिसने शुरू किया वही खतम करें तो अच्छा है यह तो साल भर का राशन लग रहा है यह हमारा चार दिन का राशन पानी है जाने और आनी की गाड़ियां जब आती है तो हमारे धाबे में जगय नहीं मिलती और जब भी सिकंदर भाई की लौरी आती है ना तो फिर नाच गाना धमाल पूछो मत भाई तारा नारा नारा दंताब का लएफ चाल चाल से नियाए और मुष्ट का आप है कहानी है। अरे चीलो पूल के यहां कलका । इसको पता यारी की यही निशानी है। कन-कन-कन, कन-कनादन चम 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 चमा चम चम चल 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 के जिसक्थ unity it. दम-डम-डम-दम में बिल गए हम दनादन जम घम जम ते चुमो माझ। है। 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 हौ Feder preço works १ può जै कर दो डरा चो कर तलजो है। जुमो जो जा कर दो दो बिन प्यार के है जीना सजा कर ले तू प्यार लेले मजा चक ले तू आज मेरा नशा संग मेरे आज लच ले तरा लेले प्यार का मजा कर ले तू भी हता आजा मुझको तू अंग लगा ले डन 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 राज्या पास मेरे आधिजा दिल दिल दिल्ने मेरा आध्या लोटा दू आजा बाहो में आधिजा महफिल के रंग में रंग लो जरा देखो समा है यहां खुशियों भरा हाँ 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 दो जा में लोग करो फिट मामला देखो कमाल फिर होता है क्या हम सा यार कहां गुल गुल जार कहां दिलों की हम भी तो है राजा हाँ डम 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 दम तमा तमल गए हम दना दम जम जम के जुमोगा जीना उसी का जीना है ये गैरों की खातिर जो है जीया खुशियों को अपनी बांडे जो खैरो का घंगी जिसने लिया जिसमें सबकी खुशी वो ही काम करो दिल न तोड़ो तुम कीसी का बन मन जो भुचा है साथ थी वो ही करो जीलो यार तुम चीब भर के चल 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 ते रहो राह में तुम नरको जीवन है लड़ाई तुम जीतो लो खत्तम, लास्ट पैग है, दोनों आदियादी पैएंगे ये लो पहले तुम डखारो वो कौन है, वो सिकंदर भाई और हमारे मालिक वो दोनों उधर क्या कर रहा है, उन दोनों की दोस्ती बिना अजीव सी है हमारे मालिक गाओं की भाषा बोलते हैं और सिकंदर भाई मुंबाईया लैंग्वेज एक दूदरे को समझने में टाइम लगता है, इनका ऐसे ही चलता है दरसल इसे कहते हैं असली दोस्ती सिकंदर भाई भी शरीफ आदमी है, वो पेचारे गाड़ी चलाते हैं रभवान इन दोनों की दोस्ती आइसे ही रखे है अहां कपकी सो गई, खाना भी खा लिया अरे यह क्या कर दिया भाई, साले कहा कहा देखता है, गाड़ी चल रहा है, देखता नहीं है अरे बात दिखने की नहीं है भाई साब, गाड़ी है रस्ते पर चलेगी तो कही न कहीं तो टकरावी सकती है न भाई पर तुम इतना जयादा एकसाइटेड मतोल सबसॉल हो जाएगा एक ऐसे सॉल करेगा, ए तेरा जैसा छोटा गाड़ी नहीं है, लैंड कूरजर है लैंड कूरूजर यहां आपस में लगी है थोड़ा सा एक्सिलिंट हुआ और क्या हुआ पैसा लगता है जम शुरू हो कही ए सिकंदर भाइग माथ प्रगा ना क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ रहा है वाँ अनिल है यह आसपास कोई ऑस्पिटल ले तुरे क्या कर दिए यहां से 10 किलो मिटर दूर है तो नहीं करो जल्दी आप जल्दी अनिल तुम्हें बीच में आने की क्या जरुआ थी यह उन दोनों का प्रब्लम था आपस में सुल्जा लेते इसमें मैंने खलत क्या किया सिकंदर भाइग मेरा नहीं आपका दोस्त है कुछ भी हो पुलिस केस तो हो गई अगर वो मर गया तो मर्डर केस होगा इसका सबूत क कि मैंने वाहरा हुसे मैंने नहीं देखा कि मैं हूँ उसका कवा मैं सच ही कहूं गा तो पीने ये लफड़ा मैंने किया ना तुमें इसे खदम कर जाऊंगा जाओंगा कि तर सुनो जिस्कंदर भाई को जानी के लिए ज़ में जरूरुत पड़ी तो पुला लें अच्छा कि इंसान का जीना हराम करने के लिए तुम्हारे और कितने रिष्टदार है तुन छुटकी अरे कौन से जंगल से पकड़ कर लाईए तु इसे मर्द के नाम पर कलंख है मेरे प्यारे जीजु मैं यहां से जा रहा हूं बरसु में जेल की हवा खा चुका हूं अब मैं वहां जाकर और नहीं सरना चाहता मुझसे जरा भी प्यार है तो मेरा गुनाह तुम अपने सिर पर लेकर मेरा साथ दो तुम्हारी बच्ची को मैं अपनी बच्ची की तरह और तुम्हारी बीवी को अपनी सगी बहन की तरह मानता हूं तुम सभी लोग मेरे दिल में थे और हमेशा रहोगे पॉलिस का लफ़ड़ा खत्म होने के बाद मैं वापस लोटाओंगा आपका साला अनिल वर्मा यह लोग तो फिर से आगे है जीजू जीजू या है कल राज जिसे मैंने मारा था फिर से आया है जल्दी आओ वो देखा वो ही है न जीजू वो मारा नहीं है अरे यह तो किसी और को भी साथ मिला है बोलोग यहां क्यों आयोंगे बदला लेने के लिए जिस तरीके से उंगली दिखा कर इशारा कर रहा था मतलब पुलिस में शिकायत नहीं किया वैसे यह लोग कभी भी हमला कर सकते हैं पुश्या रहना हो गए इनसे जीजू जीजू इरादा नेक है तारा इल्जा मेरे सर पे मढ़के खुद भागने की तैयारी में था अरे नहीं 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 तो आपको एप्रिल फूल बना रहा था सच में वो भी सप्टेंबर में क्या हो रहे जी तुमारा भाई मेरी गर्दन फसाना चाहता है अरे तु सीरियस मत हो मैं मजाग कर रहा था जीजू से ये दुनिया गोल गोल है ये सब देखना मुझे बहुत अच्छा लगता है तुमने ये सब काम आता है आता तो है लेकिन गाय भैंसूं की दुलत्ती से मुझे डर लगता है इसी की वज़े से मैं इस काम में हाथ नहीं डालता है हाई नाना जी नाना जी नाना की प्यारी लाडली नाना जी ने अपनी लाडली के लिए तोफाल आया है ये लो चॉकलेट शेकर सुनिये नाना जी आये है जीजू सब हैस्ट मिलेगी अलमारी में ले लो डर्ट मिली है हाँ मिल गई दोती है क्या जी जू वह देगा वहाँ सुख रही अरे नाना जी आ गया केदार ये जीप में जो सामान है उसे अंदर है अरे समल के भागो मत अरे धेर सारा सामान लिया है ये हमारे ही बाग के केले हैं इसे पका कर खाना पैर लागू मौसा जी तू यहां क्या कर रहा है काशी दर्शन के लिए जा रहा हूं मौसा जी काशी जा रहा है ये जहां कब आया पूरा एक अफता हो गया मेरा लड़का इसी के सोहबत में रहकर भी गड़ गया है मौसा जी मैं पहले वाला अनिल नहीं रहा मुझे तेरी बातों पर विश्वास नहीं है मौसा जी एक धकाय थी आगे चलकर वालमी की बना न उसी ने रामसिता की कहानी रामैड में लिखी की नहीं काली भी किसी से कुछ कम नहीं थे लेकिन जब दास बने तो कितने मशूर हुए वो तो उसी तरह मैं भी वो अनिल नहीं रहा कुमार अनिल हो गया हूँ सच में तु बहुत बदल गया है नहीं हाँ आप तो आपको विश्वास हो गया ना मौसा जी कि मैं वो पहले वाला अनिल बिलकुल नहीं रहा है इसके अंदर सच मुच ऐसा बदलावाया है क्या नाना जी आप यहां कुछ दिम रहकर ही जाएंगे ना यहीं इरादा है यहां का हिसाब किताब देख कर ही जाओंगा नाग के शक्ति और नाग द्योंता की मड़ी की चमक से ही इस गाओं को नाग पंचमी गाओं के नाम से गाना जानता है और आज नाग पंचमी का उत्सम है और इस खुशी के आउसर पर मैं आपके सामने प्रोग्राम करूंगा कुछ फिल्मी कलाकारों को आपके सामने पेश करता हूँ सबसे पहले मल्यालम के सुपरिस्टार मोहनलाल जी को आएए देखते हैं उनकी एक जला थेंक यू थेंक यू और अब हमारे फिल्म जगत के सुपरिस्टार आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं मेगाइस्टार ममूटी अब देखिए उनकी एक जला किसी ने जूचा किया तो ना जिस्म रहेगा ना खोबिएँ समझ याना अबूटी का नाम दू शूना ही होगा थेंक यू थेंक यू अब आ रहे हैं हमारे इंडस्टि के गविराज कहलाने वाले जैशू dir prime थाएंक यू थाएंक यू अब आ रहा है हमारे फिल्म के कॉमेडी स्टार मिस्टर जग्दीश आप देखियों के जणार ज़ात जया है अमने जिसको पीटा था हुआ है हमने अब देखो जान बचानी तो भागो यहां से अब आ रहे हैं सुल्तान सल्मा अबुश पिल्छेन, आपकार रहे हैं सुल्तान सल्मा अबुश वार रहे हैं सुल्तान सल्मा इसे इस तरह क्यों मार रहे हैं आप लो जो भी प्रॉब्ले में हम बाची से सुल्जा सकते हैं कि अने रखो कि अभी तक आये क्यों नहीं कि फंक्शन को बीच में छोड़ने कहां चले गाये थे हम लोग हम लोग चाय पीने गये थे तुम लोग बाहर क्यों खड़ें चेकर कुछ न कुछ तो लफ़ला है सोचा तुम्हारे आने के बाद अंदर जाएंगे दर्वाजी की कड़ी तूटी हुई है लगता है कोई अंदर गुश क्या है यह किसका काम हो सकता है यह चोरों का ही काम होगा अक्सर इस तरह कुंडी तोड़कर चोरी करते हैं शेकर सम्भाल के जाना यहां रखा हुआ पैसा खयब है पंप का पैसा था अब मैं सेट को क्या जवाब दोंगा भरोसा हो गया ना घर में चोरी हुई यह लो वहां से निकाल कर चावल के डबे में रख दिये थे मैंने चावल के डिबे में चोर का बाब भी वान नहीं पहुद सकता क्या दिमाग पाया है चुटकी ने लगता है किसी ने घर की तलाशी ली सई है कुछ भी हो कल हमें पुलीस में कंप्लेंट निक्वानी किस्मत अच्छी है जो 32 दांट मिले हैं वरना मसूड़ा ही छिल जाता जीजु वह देखो पुलीस की गाड़ी आकर रुकी है देखो उनके इधर आने से पहले मैं भाग जाऊंगा तुमको भी साथ भागना है तो आजाना तेरे साथ मैं क्यों बागू लोग कर लो बात कल हम दोनों के लफडे में एक आदमी लुड़का था कि नहीं क्या का हम लोग दोनों हम लोग पुलिस अ कर दो आ है वो किसलिए भागा पता नहीं इस बाक कर कहा गया मैं नहीं जानता नहीं है हम लोग सोच ही रहे थे आपके पास आकर कंप्लेन लिखवाने के लिए अहां गंगाधर तुम यहां पर हो ओ अपनी बेटी का हाल चाल पूछने आये हो तो फिर वो का है लगता है एक बार फिर हमें मिलना पड़ेगा क्यों गंगाधर तुमारे बेटे के बारे में कोई खबर है नहीं अभी तुमने कहा था कि तुम्हें कोई कंप्लेंट लखवानी है कल रात को यहाँ पर एक चोर आया था सर रादेशम इनकी कंप्लेंट क्या है लिख लो मिला गया वो तो भाग गया साब हम अरे वह आएगा यहां नहीं सित्धा पुलिस स्टेशन में भागा है के नहीं इत्से उठाकर गाली में डालो सर मेरा गुना क्या है यह सब तुम्हें पुलिस्टेशन में बतादेगे चलो कि वीए उसमें क्या गुना जै mot Us आयो मिडालो से मैं तुम सही क्या रहा हूँ तेल गारी बैट तेल बैट ना पापा पापा तुम यही पर बैठो बैटी मैं छूड़ा कर लाता हूँ मेरे ख्याल से इस नाम का कोई आदमी अरिश्ट नहीं हुआ डियेस्पी साहब एंटी क्राइम एक्सकॉर्ट में होनी को जैसे शायद एक केस वहां दर्जुआ हुआ आप अपना क्रिम्ग्ले लिखवा दीजिए वैसे राजशेखर आपका दामाद है क्या हाँ सर शादी को कितने साल हुए नौ साल हो गए क्यों सर वैसे वो किसी क्रिमिनल केस में कभी कहीं फसा था क्या नहीं सर मेरे दामाद तो इतने सीधे हैं कि कभी एक चीठी को भी नहीं मारा ठीक है मैं इन्गवरी करता हूँ बता साब मैंने जो कुछ भी कहा वो सब सच है उन मुंबई वालों से लफड़ा मैंने नहीं किया अनिल ने किया था वो भी उसने जान बुझकर नहीं जजबात में अकर किया था तू सच कह रहा है मुंबई वालों से तरह कोई लेना देना नहीं है नहीं सर तू लेफ्ट हेंडर है क्या क्या सर लिखने पढ़ने का काम बायाँस से करता है क्या जी नहीं सर मतलब तू नहीं यानता कि लेफ्ट राइट क्या होता है अपना नाम और पता इसमें लिख दे मुंबई में कितने सालों तक था मैं मुंबई कभी नहीं किया सर पाकिस्तानी टररिस्स से तुम्हेर भ्यालेना देना है टररिस्स से यह आप कैसी बात हैं कर रहें अब तेरी 국ERS लोगों से तेरा समबंद भी था अब ये सच्छाई तेरे मुह से होगालवाऊंगा सर क्या है वी गॉट दिस इन्वेस्टिकेशन रिपोर्ट सर इसमें लिखा ये किरला से बाहर गया है ये भी लिखा है ये कुछ दिनों के लिए अपने परस्नर काम से बाहर गया है इसमें लिखाने तरह ये किरला से बाहर गया है यह है वो फाइल जिससे हमने शहर से ढूंड निकाला है आप तहाए तो देख सकते हैं यह राजा के खिलाप मुंबई पूलिस टेशन में दर्जुई फाइल है पोलिस रिकॉर्ड में 2005 नौवंबर 25 को राजा पूलिस इंकाउंटर में मारा जा चुका है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में उसकी बॉड़ी से मिला था 30 बुलेट एक तम एक जैसे दो लोग आई कांट बिलिव दिस एनिवेर आई वांट टॉक्तु रुके रस्टड़ी में कहीं कुछ उचनीच हो गई तो कैसे पूस्ताच करना चाहिए ये पूलिस से बहतर मैं जानता हूं कि अच्छा मैंने आपको पैचाना नहीं तुम मुझे इतनी जल्दी भूल नहीं सकती हो मैं आपको नहीं जानता है तुम मुझे जानता है और मैं तुझे खालेद खालेद खालिद आई एम रियली सॉरी ये वो नहीं है जिस राजा को मैं जानता हूँ उसके अंदर इतनी सहन शक्ति नहीं है उसके बदन को हाथ लगाते हैं पल भर में वो भूका शेर बन जाता है को ऐसा करा जाएगा जस्ट लीव ये अब मुश्किल है साथ तेरे बड़े बाप लोगों को इसके जिन्दगी किमत चुका कर मैं यहां पर आया हूँ सुन चले दरा असली गुनेगार तक पहुँचने के लिए कभी कभार ऐसा करना पड़ता है कोई बात ने तुम जाओ मैं जानता हूं साथ इन्ही लोगों ने सब कुछ करवाया है पोर्ट तक वो लोग कहां पहुँच बाते हैं लेकिन पुलिस हो, कानौन हो, गरीबों के लिए कहां खड़े होते हैं साब धरा रुको इस बात को अगर उपर ले जाने की कोशिश कीन है तो तू जिन्दा नहीं बचेगा क्या समझा मेरा किसी से कोई बहर नहीं है मैं किस से शिकायत करूँगा जोर्ज, सर्थ, इसे इसके घर पर छोड़ दो पापा क्या हुआ जी अरे कुछ नहीं हुआ पुलिस वालों को खलत फेमी हुई थी उन्हें पता चला कि मैं बेगुना हूँ तो मुझे यहां तक छोड़ने आए हैना सर एक मिनट उकिये सर आप मेरे सगे बेटे के साथ ऐसा सलूक करते तो शायद मैं बरदास्त कर लेता क्यूंकि वो एक गुनहेगार है उसके बदले में ही भगवान ने मुझे शेकर जैसा शरीप दामात दिया इसने क्या गुनाह किया जो आप ले गए जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है गुडिया तुम सोही क्यों नहीं पापा डर लग रहा है किस बात का डर बेटा इस से पुलिस वाले आए तो अब कभी पुलिस नहीं आएगी तुम सोचा बिटा तुम रोग कर इस वाल डरा रही है मैंने तुम से पहले ही कहा था कि मेरे पीछे भाग लो मैं तो मच गया समझ गया पुलिस की जात कैसी होती है कौन है शेखर बेटा अरे मौसा आप गया नहीं तुम अभी तक यहीं है जल भाग यहां से अरे रुगी है बेटा खांदान को बरबाद करने वाला आसूर है यह ऐसा मैंने क्या किया तेरी संगत में रहकर मेरा बेटा बरबाद हो गया उससे तेरा जी नहीं भरा तो मेरे बेटी का घर बर बात करने आया मैं तो यहां जी जो और बच्ची से मिलने आया था अगर मुझसे किसी को तकलीफ है तो मैं चला जाता हूं कल सुबह पहली बस से चला जाए अभी क्या भी जा नहीं बाबुजी आया है तो रहने दीजे किसी को आधी रात को घर से बाहर नि अशो का चला बेस अबच्तें जाए बाँ लिए, झार उनदैट को आया भाँ से आधाने आपवन療़ा, झाला भी से बाँ के को तो तो मैं बाँ घब पन्यार को बेली buna रेली थार जिर एार रोड़ा है तुर अजारा वार आपको बाला करूजा डारा कि अ अराद मार हो बाला को नार है वार भापको झालया है वार वार कि लुवडन्या वार अार दो युवडन्या चुमे करा मिल कि और सो तुमें! अरुट वज़ाइब有點 यहाँ! कि अगल तो जाइगा! कि हुआ कि अर्भाट है थाइगा मॉन है थाइगा फॉटे कांश का कुछ गल शुबादा था विए नहीं है अग्ड़ा हरा है कि आए पर रेस्टरांट में आने के बाद शुरू करें यह तूटे-फूटे कांश का कुछ करूदा था झाल सुबान नया मैनेजर बहुत अखर पूर्पर चार्ज ने लेगा ठीक है आप हूं जबाद कर जाना जीजो गाड़े निकाला है मेरे यहां आने से ही सब्लफ़ा हुआ कल रात वो लोग मारने ही आये थे जीजू तुम मुझे पुलिस के हवाले करते हो तुम सेफ हो जाओगी जेल में रहा तो मैं भी सेफ रहोंगी अब बाबुजी में चलता हूं कहां जा रहे हो हमारे सेट का कमिशनर से अच्छा रिष्टा है उन्होंने कहा कि वो बात करेंगे इसलिए मिलकर आथा शाम को जल्दी आ जाना आ जाओं जीजू तो जरूर आएंगे छुटकी पर मेरा कोई भरोसा नहीं यह अमारे पिछे को मारा है मेरा जादेंगर बाड़ी चला रहा है अेले साल Fahrenheit लाव रहां हो रौसि व्लाव जड़ा का अ.. असंद मारा हो आप्भी लावता वतमक्ねव का अषया है जह असे ब buat दर में यॉ Lacomus 25 नड़ा शॉरे सत्वाई Cानल volcano को सी हैrain है. एनोने गहर लिया हमे करता दो लिया है करता था है करता दो करता दो करता दो बुआ रखना कि दरना मत कि अपने आपको पीटी उशा समझ कर मेरे पीछे हो लो बार दो कर दो प्रू करें। डजजuku में पर दो ओनों साम्持ब। कि या हुआ हो कु़ographics है अे जए हो में एना कि बुआ है यू झाल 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 तो तू मान ही गया कि तू राजा है अगर कोशिश की तो धड़ से सर अलग कर दूँगा झाल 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 तू मुंबई में बड़ा आदमी बनने गया था लेकिन बन गया एक टाक्सी ट्राइवर और एक दिन नुद् पूलिस मेरे पीछे गाड़ी सिधा चलाओ पूलिस मेरे नेजर के सामने आए मुझे पंगा लेने का कोई शॉक नी आप जैसे लोगों से दूरे रहता हूं इतना लेट हुआ तो मैंने समझा की पैसे गये हाथ से मैं तेरे बाप की पैदाश नहीं हो बे ए तेरी तो उन लोगों ने हमें धोका दिया पुलिस को पहले से खबर किया था हमारे डिल के बारे में पुलिस पहुंच गई थी वहां पे बाल-बाल बचके आ रहा हूं मैं उस टेक्सी में मेरा बैग बदल गया यह जूट बोल रहा है बॉस बहुत अच्छा काम किया साब आप मेरी बैग लेकर आगए ले देकर यही प्रापरटी है मेरी इसमें क्या है तु जानता है कुछ भी हो मुझे क्या मतलो मैंने तो उसे छुआ तक नहीं क्या यह तो हमारे साथ काम करोगे हमारे काम में थोड़ी सी बेहिमानी है लेकिन हम बेहिमानी का काम भी बहुत इमानदारी से करते हैं मेरी इमानदारी को देखकर उन लोगोंने मुझे अपने ग्रूप में शामिल कर लिया मैं बिना कुछ सोचे समझे उनके साथ काम करने लगा वार राजा पर देदा राजह पदेख तेरी जगे तो छिन गई चंद्रू, बोस को अब तुम्हारी जरुवत नहीं है, राजा एक कि अदवत मुद्रूचा कि अद्रूचा को अद्रूचा कि इन जदे पाय चाहा है, कि अदिग सकता है, भी हमद्रूचा को अजा़ मिलादाख नहीं है, भी हम चाहाए भी हमको सूटू। भाई का जो ट्राइवर था सिकंदर, वो बाद में मेरा ट्राइवर बन गया उसी वक्त, बंबई में बं धमाके हुए, जिससे मेरा दिल तेहल गया भाई और आतंकवादियों के बीच साठ गाठ है, ऐसा केस फाइल करने की तैयारी शुरू की गई अनकाउंटर स्पेशलिस दाया पाटिल, अन्टी टर्रिस्ट का चीफपन कर नियुक्त हुआ जनता की सुरक्षा के लिए कलेक्टर महिंद्र वर्मा को नियुक्त किया गया सार, इनके पीछे कौना ने ये पता करने के लिए उसको सिंधा पकड़ने पड़ेगा सार रजा भाई, मुम्मई ब्लास्ट में चंद्रू भी जुड़ा हुआ था और उसकी आतंकवादियों से सांठ गाठ है, ये बात मुझे सिकंदर भाई ने बताई, तो मुझे यकीन नहीं हुआ पल मुझे ये खांड की किसे रिहां हुआ है खाप में है और आ है now i will shoot you hands up now you shoot me yeah now see this see you want this no no shoot oh oh Vitya is it okay? excuse me oh Shikhar you that was a surprise I was telling you about Shikhar Oh hello and you have to charge you have to charge you have to charge you have to charge where are you? my small business bye uncle bye you know this uncle no you know this uncle no what is your name oh oh Shikhar whenever we have time we have to charge we are going sir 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 yes sir it it . haha okay I I I I आतंकवादियों से साठ गाठ है ये बात मैंने वामशी सर से पूछी लेकिन जैसे उमीद थी वैसा जवाब नहीं मिला मुझे राजा चंदरू के और हमारे धंदे में किसी से भी रिष्टे हो सकते हैं तुम्हारा उससे कोई लेना देना नहीं है तुम सिर्फ अपने काम से काम रखो जस्ट माइंड या ओन बिजनस अंडिस्टेंड नया कलेक्टर सारी खबर तुम्हें देरा ऐसा चंदरू ने मुझे बताया है हमें आपस में मद्भेद हो सकता है हमारे ग्रूप के साथ धोखा जड़ी हुआ तो फिर कि अब उस दिन सिकंदर भाई की बेटी की साल गिरा थी तो मैं केक लेकर उनके घर चला गया भावी जी नमस्ते सिकंदर भाई है अंदर ही है देखो राजा भाई आए है है एपी बर्स दे पेटा यह केक आपके लिए जब लोग आएंगे तब इसे काटेंगे ओके थैंक यू अंकर बिटा बस हम यू गए और यू आ जाएंगे फिर हम मिल कर सेलिबरेक करेंगे ओके नमस्ते मैंने सीधे कलेक्टर से मिलकर ये बात बताने का फैसला किया सोरे सर कलेक्टर साब आपको मिलना चाहते हैं मैं उनी से मिलने जा रहा हूँ चलिए अपने गाड़ी में चलते हैं आच्छा जी मैं अभी आ रहा हूँ मा वेटी कहां जा रही है हम शापिंग के लिए है है शापिंग करने अचा लगए मैं कलेक्टर साब से रहें नो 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 not this I need a detailed report so send back yes sir sir ओम सांक हम घूगा ओए कि नंग आँ और देहल है तुम क्या भिजिनिस करते हो US लेक्सेक पर च्राते कौरों टेलेख जो ढीधिन करते है तुम्हारे बारे में मुझे विद्या ने जतना बताया था मैं उतना ही जानता हूँ अफकोर्स एक हद्तक में तुम्हारा रिस्पेक्ट भी करता हूँ वो कहती है छोटी उमर में ही शेकर मुंबई आ गया था यहां आकर उसने पढ़ाई लिखाए की और बहुत कुछ किया वगेरा वगेरा तुम्हारे बारे में उससे ज्यादा नहीं मालम राजा इस वक्त मेरी कस्टडी में है और वाजय तुम्हें तो पता ही होगी न राजा का लुक मी राजा मुंबई पॉलेटिन सिटी के चार आइडियल स्पॉट का नजारा तुम इस वक्त देख रहे हो हमें इंफर्मेशन मिली है कि इन में से किसी एक जगह पर ब्लास्ट होने वाला है तेल मी देट तुम लोगों ने कहा बॉम फिट का रखा है बॉम? मैंने कोई बॉम नहीं लगा है राजा तुम इतने गरीब लोगों की जान के साथ क्यों खेलते हो? क्या चाहिए तुम्हें? कैसा? सर मैं कुछ नहीं जानता राजा प्लीज हमारे पास बिलकुल भी वक्त नहीं है जो भी करना है जल्दी करना है पटिर उसे लेके आओ तिवारी इसी ने वो बॉम बनाया है इसी ने फोन किया है और इसी ने तुम्हारे हाथों में भी दिया है अब साब साब बताओ वो चमकीले कागज में लिटा पैकेट तुमने कहां छुपा कर रखा है वहाँ सिकंदर भाई के घर पर भॉम रखा गया है माई गॉड अब और था गोड़ी का रहते हैं वो जगे मैं जानता हूं है कर दोल्ड कर देखिब एंद उल्यक நिक्स्तर नहीं? कर दो आउर्फ अजा है कhelm नहींट कर अदाव ले इसके, कमोंबगा थाक्षक नहीं आंज तो वैके जा खाली अपने आपको सब पुलिस के अवाले करनो और ना जब के सब मारे जाओगे एवरिवान, टेक पॉस्टेंट यॉर सरेंदे बाद पुलिस, दोंट राइटो एस्केप, वी विल शूट अलो, टर्न बैक, वाट, तुम्हारे पीछे वाली बिल्डिंग पर नज़र गुमा कर देखो नो, मेरी बच्चे को कुछ मत करना, हमें बच कर निकलने के लिए गारी चाहिए मेरी बच्ची मुझे चाहिए, मेरी बच्ची को वापस लियाओ, मैं हाँ चोड़ती हूँ तुम्हारे साथ ने मैं पॉलिस का स्टडी मेरा हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता प्लीज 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 वाय प्लीज प्लीज अट झाल झाल डाइटी बाइटी मेरी बच्चे को बच्चित बच्चना बेटी बेटी बूब बग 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 नौ अजय को! कि अ जिए सय Careicable कि अजय के गुछ जिए परोदेख दोली पिर नदी हुझा झार लायकिन हुझा है प्रूज़ कृ notation कि एक इंक व्होस में अर्रिचि भी और है आँश convenience इंक एक धड़ दीप और सन्हारे कि बारत रिए मुंबई टेरर अटाग मेन अक्यूस इन मुंबई टेरर अटाग राजा वर शॉट डेड इन पुलिस इंकाउंटर। सारी जनता यही समझ रही है कि राजा बिज दुनिया में नहीं रहा। मुंबई पुलिस के पुलिस रिकॉर्ड में कल जो पुलिस इंकाउंटर हुआ था उसमें राजा मारा गया और चंद्रू बच निकला। लेकिन मरने वाला आदमी राजा नहीं बलकि चंद्रू है यह बात सिर्फ हम जानते हैं। यह समझो कि बच्ची की जान बचाने के लिए यह एक ऐसान है। लेकिन एक बात तुम दोबारा कभी भी यहां दिखाई मत देना। शेखर कभी मुंबई में आया ही नहीं। अपना गाँ छोड़कर वो कहीं नहीं गया। यह बात यह फैल है। उस दिन चंद्रू का नाम देकर मुझे फरार करवा दिया गया। वहां से मैं चंद्रू के घरवानों से मिलने गया। उसके बाद चंद्रू की बहन राधा मेरी घरवाली बन गई। चंद्रू और मेरे बीच क्या हुआ। यह बात ना राधा को पता थी और नहीं उसके घरवालों। इस डॉन का नाम तो मैंने सिर्फ सुना था। आज पहली बार अपनी आँखों से सामनी देख रहा हूं। अगर भूल से भी मेरे मुझ से कुछ हनाप शनाप निकला हो तो आप उसे दिल से मत लगाना मुझे माफ कर देना। मैं कौन हूं यह बात सिर्फ तुम्हें पता है। और किसी को पता ना चले। अलो राजा। पहचान ही गया होगे के मैं वम्शी बोला हूं। तुम ही वो राजा हो ना। यह साबित करने के लिए मुझे बहुत महनत करनी पड़ी। तुमसे एक छोटा सा काम है और तुम्हें आना होगा। मेरे पास। मैं कभी नहीं आऊंगा। बीवी, बच्चे, फैमली। यह सब छोड़कर तो तुम्हारा आना बहुत मुश्किल होगा ना। वैसे इस बोच को कम करने के लिए मैं तुम्हारी मदद कर साकता हूं। तुम्हारी ससराल के सामने एक खेती वाली जमीन है। उधर 40 आदमी काम कर रहे हैं। जिन में कुछ बिहारी हैं, कुछ बंगाली। और उनमें चार मेरे आदमी हैं। जिस तरह सिकंदर की फैमली को बरबाद गिया था ना। तेरी फैमली को भी कर दूँगा। चला। क्या हुआ। हमारे आदमियों में चार लोग उनके हैं। अरे। राधा। राधा। वोग मार्केट गये हैं। मार्केट गये हैं। हुआ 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 है कि इसका कितना शेकर तुमका बाए बज अभी अभी कमिशनर से मिलने गया थे ना क्या हुआ उनकी तरफ से अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है अच्छा यह चाहिए, नहीं चाहिए, ले लो, नहीं, कि अजग decisions, कि अजगा इँ, मुझ अाया दो एंध,usan event, लूगा हुआ कि 1997, 2017, 2017, 2017, 2017, 2013, 2017, небольшिकिन वे लुटोग, भीुपछ, लगाउने के लंध, लूगाों, लूगा요यादker whenever the bakun शेखर नजर नहीं आ रहे है जीजा जी अपने दोस्ते में ले गए है मम्मी गुबै आपको बता दोगा ठीक जीजा जीजा जीजाँ में पिल्दाओ कि लो दो हैं। जो जो चाहिए ले लो ठीकि बुचर ले लो शेखर वहां क्या हुआ है नोटी मोटी लड़ाई होगी चलो किसने की उससे हमें क्या लेना देना चलो घर चलते हैं कोची में कितने दिनों तक रहना है शेखर नया पंप है उसे सेट करने के लिए मुझे खुद रुपना पड़ेगा सब सेट होते ही आ जाओगा चलो बाई गुडिया बाई पापा वंशी ने मुझसे कहा कि हमारे आदमियों में तीन-चार आदमियों उसके मिले हुए मेरे आने तक इन लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी तुमारे सर है इनके शरीर पर खरोज डालने से पहले उन्हें मुझे मारना होगा ज्यादा बातें मत करो क्या जीजू आपको भरोसा नहीं है वैसे आप जा कहा रहे हैं मॉंबाइ बाचा की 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 बाच व्ली लाज़आ जाता powered विये हो था ओ ये लिए कर Die ले । गाट जा जाट जा जाट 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 बहुझा ह दिए कर जाट बॉस के सामने कैसे बैठते हैं शायद भूल गया जल्दी बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ दस साल पहले तुमार तुमारे दोस महिंदर वर्मा ने मेरे धंदों के साथ साथ मेरी पूरी फैमली को खत्म कर दिया था याद है मुझे तुम से उसका पुराना हिसाब सूच समी चुकाना है बीते हुए दस साल हम लोग जेल में सिर्फ यही उमीद लेकर सड़ते रहे कलेक्टर से बदला चुकाना है यही हमारा मकसद है आजकल कलेक्टर बहुत उची मुकाम पे है वो इस वक्त तमिल लाडू में चीफ सेकेटरी है अपनी बच्ची की शादी की तैयारी के लिए एक महने के लिए कोयमतूर आया है सेंट्रल मिनिस्ट्री से अच्छे तालुकात होने को वज़े से उसको मिल्ट्री प्रोडक्शन मिला है उसको जान से मारना है एक प्रोफेशनल किलर जो काम नहीं कर सकता इसलिए काम तुम को करना है तुम दुनों में पूराना रलेशन होनी को यसे तुम हर लिए बहुत आसा तुम लोगों के इस वक्त दो ही दुश्मन है एक मैं दूसरा चीफ सेकेटरी मेरे हाथों चीफ सेकेटरी को मरवाओगे और उनकी सेकेरिटी फोर्स के हाथों मुझे मरवाओगे ब्रिलियंड के वहां से बच के निकलना तुम हरा जिमा होगा अगर मैने नहीं किया तो तू करेगा क्योंकि तूम अपने परिवार से बहुत प्यार करते गन उठाए हुए बर्सो गुजर्गे प्रेक्टिस की ये बिना तू सही निशाना नहीं लेगा से इंडियन मिलिटरी की वहाँ पर सिक्यारिटी है चीफ सेक्रेटरी जिसके स्टाउस में ठहरे है वहाँ पर कोई हथियार लेकर नहीं जा सकता मैं खड़े खड़े अरेस्ट हो जाऊंगे जिए हथियार मुझे चाहिए उसका इंतजाम मैं खुद करूगा लेकिन एक बात याद रखना अगर मेरे परिवार को कुछ हुआ तो मौत के मुँ में चीफ सेक्रेटरी नहीं जाएगा दस साल के बाद राजा राजा ही है दिए बाते सेक्टे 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 से क्या है आपकोर नहीं ते सेटी भी ऴपटेंगे इस तैन के विह एक्टे और है जिए मुल्याय को जिम्हीं को च्छिए सर्चिए बहल प्रस्टे परस्टे से कुछई कि राजा आई नो हम लिटिमें आज कर आज कर आज कर आज बात नहीं है वो कल मैं जरा यहां वाँ आपने मुझे पैचान लिया बेलकुल तुम्हें कैसे बूल सकता हो उमीद नहीं थी कि तुमसे दोबारा मिलूंगा दस साल का लंबा समय पेद गया वैसे तुम काफी बदल गए हो विद्या बच्ची को बलाओ बेटी यह तो जैसे सर्प्राइज हो गया यहां तक कैसे पहुंचे तुम यहां एक बिजनस के सिरसले में आया था तब पता चला क क्या आप यहां है इसलिए सोचा आप से मिलता चलो आओ आओ इसे पहचाना क्या आपकी बेटी है बेटी तब मोस्ट इंपॉर्टेंट परसन इन यूर लाइफ नेक्स्ट वीक इसकी इंगेजमेंट है आशिरवाद ले बेटी अरे बास बेटी ही है हमारी सारी धन दौलत और खुशी अब हमारी बेटी ही है हम किसी के करजदार हैं तो वो तुम हो ऐसी बात मत कीजिए सर सच तो यह कि मैं आपका करजदार हूँ गलत रास्ते से हटा कर मुझे सही रास्ते पर लाकर एक नई जिन्दगी थी है सर आपने आज मेरा परिवार है पत्नी है बेटी है वो लोग कहां पर हैं? गाउ में है सर, गरीब परिवार की लड़की है, मेरे आतीद के बारे में उसे कुछ नहीं बता. कभी बताना भी मत, वो एक गुजरा हुआ चैप्टर है, बच्ची के इंगेजमेंट तक तुम यहीं रहोगे न, रहना ही पड़ेगा. ठीक है, मैं जाकर उनको लिया आता हूँ. तुम्हें जाने की जरुवत नहीं है, तुम्हारे घर के पास कौन सा पुलिस टेशन है, पुलिस उन्हें यहां तक सही सलामत ले आएगी. चितूर पुलिस टेशन, वहां के डियेसपी को मेरा घर पता है. अरे, मौसा, मौसा जी भागा, पुलिस, पुलिस आ रही है, पुलिस? शुटके पुलिस? अनेल भहिया, शेखर का फोन आया था. पुच्ची से? नई, कोईम बटूर से. शेखर के दोस्ट चीफ सेक्रेटरी हैं, और उनके घर हमें तुरंट पहुचने के लिए कहां है? पुलिस तो यहीं आ रही है, हमें ले जाने के लिए, हमें ले जाने के लिए? वो सब मैं बाद में बताऊंगी, पहले तुम तयार हो जाओ. मैं जाकर आती हूं जाकर आओ बेटी नाना जी से आशरबाद लो मैं आती हूं नाना जी जाकर जल्दी आजाना मौसा जी मैं चलने के लिए तयार हूं कैसे हैं सर अगर आपको एतराज ना हो तो मैं जीप में बैठ जाओं राजा चीफ सेकरेटरी को कैसे जानता है मेरे जीजू और चीफ सेकरेटरी ने एक साथ हाईस के तयारी के थी मेरे जीजू तो हार गए लेकिन वो जीप कहें ठीक है जा बैठ जा जी बिलकुल इधर बैठ जा नहीं आगे बैठूंगा ए यह परवाले यहां तक तो तुम्हा जान बची हुई है आगे भी रक्षा करना है इसका बैठ लो गाड़ी में बैठ सर्थ प्लीज गेट इन गेट है पापा नमस्ते गुडिया तुम जानती हूं यह लोग कौन है पापा यह आंकी हमाय स्कूर में चीफ गिस्ट बनकर आई थी ओ दुर्गा बहुत ही प्यारी बच्ची है बहुत अच्छा गाना गाती है चली अंदर चलकर बैठते हैं आईए पुरानी बातों को भूल जाहिए ना? ये बात मैं नहीं जानता क्या? बड़े ओफिसर आप से जो कहेंगे आपको करना ही पड़ेगा. वैसे आप मुझे नहीं जानते थे. मैं सारी बातें अपने दिल में दबा कर रखता था. कुछ भी नहीं बोलता. आउसर मिलने पर कर्स चुका देता हूँ. वो भी सूच समय. आप जाईए सार. फिर मिलेंगे. बहुत चाहिए. राजा बोल रहा हूँ. या, टेल में राजा. तू सुरक्षित बहार निकल गया है क्या? तिर्व मैं ही नहीं. मेरी बीवी, मेरी बच्ची, सब सुरक्षित है. क्या सोचा तुमने? तुम्हारे डर से मैं काम करूँगा क्या? भाई यहां उसे मारने नहीं. बचाने के लिए आया हूँ. तुम्हारे या, तुम्हारे चम्चो का साया तक उसादमी का करीब भटकने तक नहीं दूगा, मिस्टर कृष्णा वंशे. जॉन टाइगर, पैसे के लिए कुछ भी करेगा. वो इस वक्त फोटल ली में, रेडियन में है. तुम्हारे याँ विए पैसे के लिए टाइगर, पैसे के लिए याँ रेडियन में, लिए बच्टारी जिए झाज़ा हूआ है. वो प्राजी केश दो इस मेहंदर वर्मा और राज्या से डिर विल बीग चरेमने हापने तो-मर्रो दी रिंग चरेमने प्राजी प्राजीड रिंग रिंग कर दो बोट अवे लिल दिर, आप योग तो हाँ बोलिये सिकंदर भाई मॉंबई से एक इंफरमेशन है चीफ सेक्रेटरी को मानने के लिए वंशी और शाह ने मिलकर एक प्रोफेशनल किलर को सुपारी दी है उसका नाम है जॉन टाइगर काफी खतरनाग है लो सो सगाई के फांक्शन पर जरा केरफुट रहना कर दो मुझे बार का पूरा फुटेज दिखाओ स्लो करना स्लो करना इसे अची तरह चेक कर लिना ठीक है क्या हुआ शीकर क्या बात है स्लोकर कbenड़ आप दो जए ज़ सकत शेद समय कर दो गॉड़ ए डरूस के लो फुड़ एची ठम झाल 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 आप तो बड़े कमाल के निकले जीजू या सफाई दिखाई आपने गवा कौन है मैं मैं नहीं हूँ आपको यह खुशकबरी देना चाहता हूँ तुम लोगों का भीजावा इंटरनेशनल प्रोफेशनल खिला जॉन टाइगर अभी दस मिनिट पहले चीफ सेक्रेटरी के गैस्ट आउस के पास मारा गया विद नो एविदेंस उसके मृत शरीर को गैस्ट आउस के ड्रेनेज में बहा दिया यहां से ठीक पांच किलोमेटर स आउससाइड जाएंगे वहां पर एक ब्रेनेज ब्लॉक है बॉड़ी चाहिए तो वहां से कलेक्ट कर लो गोड़ नाइट स्वीट ड्रीम जीजू आप सच में राजा है राजाओं के राजा है यह आपकी घड़ी हां हां सर येस यह फाइल में साइन करना था हो मैं तो चाहां जा रहे है पुल देता के मन्दिर में वह कहां है शहर के बाहरं पच्चीस किलमेटर के दूरी इनके साथ सीक्योरिटी नहीं पुलिस्टेशन को इनफांम कियाना मंदिर स्मय कौसी स़िवर्टों दूश्मन Knights मेरा कौन दूश्मन है बहुत देर हो रहे हैं मुझे ज बच्पन में जब मैंने होस समाला था ना मेरी मा मुझे यहां लाया करती थी तब किसी पंडित ने मेरी मा को बताया था कि मैं पूरे सौ साल जीऊंगा अब भी मुझे ये बात याद आती है अगवान का नाम आते ही सबसे पहले कूल दियुता की याद आती है उस दिन जब मेरी बेटी की जान मुसीबत में थी तब भी मैंने इस कूल दियुता की ही प्रार्थना की थी अब मेरी बेटी की शादी है तो मैं सोचता हूँ उसका प्रोग्राम भी यहीं पर करवाओं यहाँ पर? लेकिन यह जगे सुरक्षित नहीं है ऐसा क्यों कह रहा हूँ? यहाँ कोई मुझे गोली मार देगा क्या? मैंने अपनी जिन्दगी में आज तक कभी किसी के साथ नाइनसाफ ही नहीं किये अगर किसी को कोई तकलीप पहुँची भी है तो वो सरकारी कामकाश से सरकार हमें हुक्म देती है हम तो हुक्म की तामिल करते हैं सही है भगवान की दया से मेरी जिन्दगी में कोई कमी है तो वो है दुश्मनों की आजिकंदर भाई कृष्ण वन्शी कोई मतूर पहुंच गया है होटल सिटी पाप में ठैरा हुआ है भाई कोई बहुत बड़ी गड़बर लग रही है परना वो खुद यहां नहीं आता अपना खयाल रखना टेक है राधा राधा वो सब बाहर चला गया बाहर का वो लोग तो शोपिंग करने के लिए गया है कि अधि कर साथ में आया हूँ ना आप टेंशन मतलों मैं सब को सही सलामत घर ले आऊंगा तुम लोग रुकों दंस आया यह रहा हूँ जी आवाज निकाला तो कोली मार दूँगा सिर्फ तुम कोई नहीं तुमारे साथ जो आये हैं ना उनको भी उड़ा दूँगा चुप चाप चल उधर देख चल राजा को फोन कर अनिल बोरो जीजू यहां लफड़ा हो गया इन लोगों ने हमें कवर कर लिया है आवें बचा लो जीजू हलो कृष्णा वंशी सर मेरे परिवार को कुछ मत करना सर वो मेरे लिए सब कुछ है आपके लिए मैं कुछ भी करूंगा तेरी फैमिली को तो मैं छोड़ी दूंगा लेकिन उससे पहले मुझे तेरे चीफ सेकरेटरी की जान चाहिए वो इस वत के इस शाउस में अकेला ही है ना वक्त बहुत कम है कर दूंगा झाल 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 अरे तुम अचानक कहां चले गए थे? क्रिश्ना वंसी और उसके साथ ही उने जेल से निकलने के बाद आपको मारने के लिए मुझे चुना मैं यहां आपसे मिलने नहीं आया बलकि मारने आया मेरे बीवी बच्चों को मारते का यह धमकी दे कर आपको मारने के जिम्मेदारी मुझे सौपी है सर मेरे बीवी बच्चे यहां सुरक्षित रहेंगे यही सोच कर आपको बचाने का इरादा किया लेकिन अभी मेरे बीवी बच्चे आपके बीवी बच्चे उन लोगों की कस्टडी में मैं कुछ नहीं कर सकता खून खराबे की जिंदगी से आपने मुझे बाहर निकाल एक नई सिंदगी दी आज मेरा परिवार है सिर्फ आपकी वज़ा से मैं किसको बचा हूँ अपनी जान से ज्यादा चाने वाले परिवार को या फिर आपको जो मेरे लिए भगवान समाने आप ही बताईए सिर्फ मैं क्या करो जैसे तू अपने परिवार को जान से ज्यादा चाहता है वैसे ही मैं तुम्हें चाहता हूँ उन्हें फोन करके काओ मुझे जिंदा उनके हवाले कर रहे हो और वो मुझे मारे क्या चीज सेक्रेटरी मारा गया नहीं मैं उन्हें मार नहीं सकता आप जगे बताईए मैं उन्हें बहां लेकर आता हूँ ठीक है शाह तुझे फोन करेगा हलो तेरे पूरे खांदान को हम ले कर जाएंगे समझा कर को ओुझे उन्हें कर रांदारी टाम युल मैं उन्हें आपे हम सकता दुझे कि उरो कि उन्हें यहाँ कि झाल प्राइव यह यह ऊजऑ झाल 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 मार के आता तो ज़्यादा अच्छा होता फिर से पुराना राजा बन जागा आज कल परिवार का प्यार ऐसा करने से रोक रहे मसे मसता हो जो भी हो तुमने अपना काम किया फैमिली सेफ है या नहीं फोन दरके पूछ लो हम लोगों ने हमें छोड़ दिया है हम लोग चीफ सेकरेटरी के घर जा रहे हैं हमने जो कहा था वो काम तुमने पूरा किया और जो हमने वादा किया तो वह हमने पूरा किया अब हम चीफ सेकरेटरी को फूलों से सजाएंगे समझे अब तुम जा सकते हो सत्या वमसी साहब को फोन लगाओ वो आने वाले थे अभी तक क्यों नहीं आये प्राइंगे झाल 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 दिमाग पर ज्यादा जोर मत दो, यह तुम्हारे बॉस का ही फोन है, वमसी सर आपका भी फोन नहीं उठाएंगे, वमसी सर ब्रिटिश क्लब में एक घंटे में पहुचेंगे, यह तुम्ही ने कहा था, याद है न? अर्याद की सर बहुत जीली अगर आप जिन्दा रहे हैं तो मेरी जिन्दगी का सुकुन छेंज जाएगा शाह, अब आपको फोन की ज़रूरत नहीं है तो मैं उपर भेजने का बीड़ा सिकंदर भाई ने उठाया है परिवार का बदला लेना चाहते है कालेड़ चाहते है कालेडर प्रयं कर बार हम जाएगा खर जब भार जजा अतो जजश किशटार। जब हमगों जब हमें जब हमगों एफकोर जब हम जब हमें बढसरे डिंझ, नहां shall be injection! I marry you! उरूहां गनारे सिर्णारी, मेझा अरूहां। भा gue listen! बढसरे से कास'mे तरूहां Are you? मुझा ह।ो12 bạn करें, कर दुदाद से खटी एंग कर दो कर दो डिरुटंग कर दो चसरे आल कर दोरा है कर दॉट कि य software है कि दॉट कि दॉग झाँ और झाँ हैं ईज़ भाँ कर वे चुर्छ अइब झाँ बना के का वहां मुझा इस वाँ प्राइब पुछ जो सुर्षित जे जाढ़ को आड़ हैं उस दिन मैंने इमानदारी दिखाई थी लेकिन मेरी इमानदारी का तुम लोगों ने फाइदा उठाया था लेकिन आज मेरी इमानदारी मेरे देश के प्रती है मेरे परिवार के प्रती तुम मेंसे कोई भी जिन्दा बजग गया तो मेरे परिवार के लिए या सर के लिए खत्रा बना रहेगा इसलिए वंसी साब का साथ देने तुझे मैं उसके पास भिजवा देता हूँ भूटो याँ आपके पुराने दुश्मन आपको चोट पहुँचा रहे थे तो आपकी सिक्योरिटी ने उन्हें गोलियों से भून डाला केस क्लोस्ट अरे पर गया जीजू हमारे केदार को बाहर कुछ लूग मार रहें जाकर देखो ना सबक सिखा दो उन्हें क्या हुआ यह उनका आपस का लफड़ा है हम सरदर्द क्यों ले जो जैसा करेगा वैसा भरेगा उस दिन तो तुमने इनकी यही एक बुरी आदत है जहां मार पीठ होती है वो उस एरिया में जाते तक नहीं हुआ हुआ है लाच्चीरो का छो हिए, लाच्चीरो Chief